हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस नेशंस लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा पोर्टुगल वर्सेस क्रोएशिया के बीच। तो गाइस, पोर्टुगल और क्रोएशिया दोनों वर्ल्ड फुटबॉल की टॉप टीम्स में काउंट होती है, लेकिन ये दोनों ही टीम का जो रिसेंटली यूरोज हुआ था समर में वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं गया था। क्रोएशिया तो ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गई थी और पोर्टुगल भी ज़्यादा से ज़्यादा क्वार्टर फाइनल तक पहुंचे थे और वहाँ ये फ्रांस के हाथों हार के बाहर हो गए थे। तो दोनों का यूरो बहुत अंडरवेलमिंग रहा था। अब ये दोनों का टारगेट होगा ये जो नेशंस लीग है उसको जीतने का। अब गाइज एक बार मैं आपको इनका वाला ग्रुप दिखा देता हूँ नेशंस लीग का। तो ये इनका ग्रुप है, इसमें क्रोएशिया पोर्टुगल के अलावा पोलैंड और स्कॉटलैंड भी है। Most probably top two teams यही रहेगी। अब देखना ये होगा कि नंबर वन में कौन फिनिश करती है, पोर्टुगल करती है या क्रोएशिया करती है। अब इस वाले मैच की बात की जाए, मैच पोर्टुगल के होम में है। ऑल्दो क्रोएशिया पोर्टुगल को पूरी टक्कर देने में केपेबल है, हरा भी सकती है, बट अभी के लिए मैं बैक पोर्टुगल को ही करूंगा because home advantage उनके पास होगा और ज़्यादा क्वालिटी अभी भी पोर्टुगल के स्क्वाड में एज कंपेयर टू क्रोएशिया। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में हम पोर्टुगल को ही बैक करते हुए अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब गाइज सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वह आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन कमेंट में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आए थे डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पर। पहले हम स्टार्ट करते हैं फेवरेट्स पोर्टुगल से। तो मेरे अकॉर्डिंग पोर्टुगल यहाँ पे फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर पोर्टुगल के पिक करने वाला हूँ। तो इनकी प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। डियोगो कोस्टा होने वाले हैं इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर होंगे Diogo Dalot, Dias, Inacio and Nuno Mendes. अब गाइज इस मैच में वैसे क्लीन शीट आती है मुझे नज़र नहीं आ रही। मुझे लग रहा है अगर पोर्टुगल यहाँ पे जीतेगी भी तो मैं भी एक आध गोल निकाल ले क्रोएशिया भी, बट स्टिल मैं मैक्सिमम डिफेंडर पोर्टुगल के लिए आ रहा हूँ because fantasy wise मुझे ज़्यादा क्वालिटी पोर्टुगल के डिफेंस में नज़र आ रही है। तो अभी यहाँ से मैं इन चार में कोई तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ और जो मेरी टॉप थ्री चॉइस है वो है Dalot, Dias and Nuno Mendes. क्योंकि इनासियो जनरली उतने ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट नहीं देते तो मैं इग्नोर कर रहा हूँ। बाकी जो फुल बैक्स है डालो और मेंडिस आप जानते हैं अटैकिंग वाइज कितने इंप्रेसिव हैं। डालो मैन यूनाइटेड और न्यूनो मेंडिस पीएसजी में खेलते हैं और दोनों ही डिफेंसिव भी करेंगे, जबकि डियास इनके डिफेंस के लीडर हैं, मैन सिटी के प्लेयर हैं, बताने की जरूरत नहीं है। लगभग हर मैन सिटी मैच में हम इनको पिक करते हैं, ये भी पासेस और डिफेंसिव अच्छे हैं। तो मैं डालो, डियास और न्यूनो मेंडिस ले रहा हूँ। फिलहाल के लिए मैं इनासियो को इग्नोर कर रहा हूँ। जाओ पालिनिया डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, लेकिन मैं अभी इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ, इनसे मुझे बेटर ऑप्शन मिल रहे हैं। बट मैं दोनों ब्रूनो फर्नांडिस और विटीनिया को ले रहा हूँ। Bruno Fernandes one of the best player है पोर्टुगल के, और आप जानते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड के भी बेस्ट प्लेयर माने जाते हैं। Goal assist chance create on target हर चीज़ें करते हैं। यहाँ पे पेनल्टी जो है रोनाल्डो लेते हैं, लेकिन अगर वो फील्ड में नहीं हुए तो पेनल्टी भी ब्रूनो लेंगे, तो इस वजह से ब्रूनो फर्नांडिस मस्ट भी गए। बाकी विटीनिया भी लास्ट दो सीजन से बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहे हैं, फिर चाहे वो पोर्टुगल के लिए हो या उनके क्लब पीएसजी के लिए हो, तो विटीनिया भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे पॉइंट देते हैं और ये मिडफील्ड से गोल असिस्ट करने में भी केपेबल हैं। तो मैं दोनों ब्रूनो फर्नांडिस और विटीनिया को पिक करके चल रहा हूँ। बाकी गाइस क्रिस्टियानो रोनाल्डो टेलिस्मैन है पोर्टुगल के, ऑल्दो यूरो में थोड़ी इनको criticism झेलनी पड़ी क्योंकि बहुत अच्छा यूरो नहीं गया, बट स्टिल ये इनके मेन मैन है, टेलिस्मैन है, मस्ट भी रहेंगे। जब भी स्टार्ट करेंगे उस मैच में क्लियर कट कैप्टनसी के ऑप्शन होंगे ही होंगे और पेनल्टी टेकर भी यही है, तो रोनाल्डो मस्ट पिक और मेरे कैप्टन भी होंगे। बाकी मैं बर्नार्डो सिल्वा को भी ले रहा हूँ, राइट राइट विंग या राइट मिडफील्ड पोजीशन में खेलेंगे, वहाँ से गोल असिस्ट भी कर सकते हैं और क्रिएटिव भी है। बट एक परसेंट अगर आपको लगता है इनका ऑफ डे जाएगा, फिर भी ये बिना गोल असिस्ट के भी पच्चीस तीस सेव पॉइंट देते हैं। बट अगर आपको लगता है बर्नार्डो से फ्लॉप होंगे लेकिन राफेल लियाओ का गोल असिस्ट आ जाएगा, देन आप बर्नार्डो सिल्वा हटा के राफेल लियाओ ले सकते हो। बट अभी मैं थोड़ा सेफ ही गया हूँ, मैं बर्नार्डो सिल्वा ले रहा हूँ, बट फिलहाल मैं अभी के लिए राफेल लियाओ को इग्नोर कर रहा हूँ। ऑल दो प्लेयर राफेल लियाओ भी बहुत इंप्रेसिव है, गोल असिस्ट कर सकते हैं, बहुत पेसी स्किलफुल है, तो आपको लेना है आप बर्नार्डो हटा के ले सकते हो, बट अभी के लिए मैं लियाओ को इग्नोर करने का रिस्क ले रहा हूँ। तो ये पोर्टुगल की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किए, तीन में डिफेंडर ले गया, डालो डियास एंड न्यूनो मेंडेस। इसके अलावा मैं Vitinha, Bruno Fernandes, Bernardo Silva and Cristiano Ronaldo को पिक करके गया हूँ। बाकी जो इनकी पेनल्टी है वो रोनाल्डो ही लेंगे। और गाइस स्टेट कुछ थे नहीं क्योंकि ये पहला ही मैच होने वाला है नेशंस लीग का, तो अब हम डायरेक्ट जो है बात कर लेते हैं अपोनेंट क्रोएशिया की। तो लिवाकोविक होने वाले क्रोएशिया के गोलकीपर। अभी आई थिंक पोर्टुगल इस मैच में ज़्यादा अटैक करेगी, तो मेरे गोलकीपर रहेंगे लिवाकोविक, जो हमें अच्छे खासे सेव करके दे सकते हैं। अब यहाँ पे रूमर्स के अकॉर्डिंग क्रोएशिया बैक फोर से बैक थ्री में जाने वाली है, तो उसमें इनके तीन डिफेंडर होंगे, सुटेलो, पोंग्राचिच और गोडियोल। इसके अलावा जो इनके लेफ्ट विंग बैक है बोन्ना सोसा, ये जो चार प्लेयर हैं आपको चारों डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। अब गाइज अभी के लिए वैसे मैं क्रोएशिया का कोई भी डिफेंडर नहीं ले रहा, लेकिन इनके डिफेंस में दो बहुत स्टैंडर्ड ऑप्शन है। नंबर वन मेरी चॉइस रहेंगे ग्वार्डियोला, आप जानते हैं मैनचेस्टर सिटी के प्लेयर हैं, डिफेंसिव वाइज बहुत इंप्रेसिव है, अटैकिंग वर्क भी कर लेते हैं, हेडर में भी सॉलिड है। दूसरी चॉइस मेरी है बोन्ना सोसा, जो अटैकिंग वाइज तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, डिफेंसिव वाइज उतने सॉलिड नहीं है। तो अगर आपको कोई लेना है आप ग्वार्डियोल सोसा में किसी को ले सकते हो, खासतौर पर नंबर वन चॉइस मेरी ग्वार्डियोल रहेंगे। बट अभी के लिए मैं क्रोएशिया का कोई भी डिफेंडर लेके नहीं गया। अब यहाँ पे रूमर्स के अकॉर्डिंग ब्रोजोविक जो है वो तो संन्यास ले चुके हैं, रिटायरमेंट ले चुके हैं, तो जो कोवाचिच है वो डिफेंसिव मिडफील्ड में चले आएंगे, उनके साथ सेंट्रली खेलेंगे लूका मॉड्रिच, और अटैकिंग मिडफील्ड या सेंट्रल मिडफील्ड में ही साथ में एक और प्लेयर है बाटुरिना करके, वो खेलेंगे। फिलहाल अभी के लिए मैं दोनों कोवाचिच और मॉड्रिच ले रहा हूँ। कोवाचिच आप जानते हैं मैन सिटी के प्लेयर हैं, बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे खासे पॉइंट देते हैं और क्रिएटिव भी हैं, जबकि मॉड्रिच तो आप जानते हैं क्रोएशिया के लास्ट कई ईयर से टेलिस्मैन है, मेन मैन यही है।
पेनल्टीज भी ये लेते हैं, कॉर्नर फ्री किक हर चीज़ें करेंगे, गोल असिस्ट भी कर सकते हैं, डिफेंसिव भी कर सकते हैं। तो मैं दोनों मॉडरिच और कोवाचिच को पिक करके गया हूँ। बाकी गाइस बैटोरिना ने कुछ खास किया नहीं है, डिनामो जाग्रेब में खेलते हैं, बट अभी के लिए मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। अब राइट विंग या राइट विंग बैक जो पोजीशन होगी वहाँ पे रूमर के अकॉर्डिंग जाकिक खेलने वाले हैं, जो नेचुरली एक डीएम है, बट वहाँ पे इनके बाद लैक ऑफ ऑप्शन की वजह से जाकिक खेल सकते हैं। अगर ये नहीं खेले, एक पियाचा करके इनके विंगर है वो खेल सकते हैं। अभी के लिए वहाँ पे उस पोजीशन में जो भी खेलेगा राइट विंग बैक वाली में, मैं उस प्लेयर को इग्नोर करने वाला हूँ, क्योंकि जाकिक हो पियाचा हो दोनों के कुछ खास नंबर्स नहीं है। अब दो नंबर नाइन खेलेंगे, एक होंगे बुडीमिर, दूसरे होंगे क्रमेरिक। फिलहाल मैं क्रमेरिक को ले रहा हूँ, जो one of the best attacking player है क्रोएशिया का, गोल असिस्ट भी कर सकते हैं, बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे खासे पॉइंट देते हैं, तो मैं क्रमेरिक ले रहा हूँ। लेकिन मैं बुडीमिर को इग्नोर कर रहा हूँ, ऑल्दो ये कैपेबल है गोल असिस्ट करने में, बट अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आए, बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देते हैं, तो मैं बुडीमिर को इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये क्रोएशिया की इलेवन थी। अभी जो मैंने यहाँ से चार प्लेयर्स पिक किए, मैं इनके गोलकीपर ले गया लिवाकोविक, दो मैं मिडफील्डर ले गया हूँ मॉडरिच एंड कोवाचिच। इसके अलावा मैं अटैकिंग सेक्शन में क्रमेरिक को पिक करके गया हूँ। बाकी गाइस जो इनकी पेनल्टी है वो लूका मॉडरिच ही लेने वाले हैं। अब स्टेट कुछ थे नहीं, डायरेक्ट हम आ जाते हैं इस मैच की अपनी prediction में। तो मैं एक टू वन या एक two nil Portugal clear cut victory के साथ जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने लिवाकोविक लिया पोर्टुगल से, तीन सॉरी क्रोएशिया से, तीन में पोर्टुगल के डिफेंडर ले गया Dalot, Dias and Nuno Mendes. Midfield में मैं ले गया पोर्टुगल से Bruno Fernandes, Bernardo Silva and Vitinha, और वहां से मैंने लिया कोवाचिच, मॉडरिच, और फॉरवर्ड में मैंने रोनाल्डो, और वहां से मैंने क्रमेरिक को पिक किया है। अब गाइज आप चेंजेस क्या कर सकते हैं। पहला, अगर आप श्योर है राफेल लियाओ का गोल असिस्ट आएगा लेकिन बर्नार्डो सिल्वा फ्लॉप होंगे, तो आप बर्नार्डो सिल्वा को हटा के राफेल लियाओ ले सकते हो, नहीं तो आप पीछे से डियास हटा के भी लियाओ ले सकते हो, बट उस केस में आपको क्रमेरिक या कोवाचिच में किसी एक को हटा के डिफेंस में गोडियोल को पिक करके जाना होगा। दूसरा, आप ये चेंज कर सकते हो, आप क्रमेरिक हटा के डिफेंस में गोडियोल पिक करके चल सकते हो अगर आपको लगता है क्रमेरिक यहाँ पे गोल असिस्ट में कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करने वाले। बाकी गाइज मैं बहुत ज़्यादा चेंजेस एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ इस टीम में। कैप्टनसी जो है क्लियर कट ऑप्शन रोनाल्डो थे, मैंने उनको ही दिया है। वीसी ब्रूनो फर्नांडिस एक टॉप टॉप ऑप्शन है, अगर आपको क्लोज मैच लगता है तो आप मॉडरिच या क्रमेरिक में भी किसी को अपना वीसी कर सकते हो, बट अभी के लिए मैं मोस्ट प्रॉब्ली ब्रूनो फर्नांडिस को ही अपना वीसी करने वाला हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। अपडेटेड जो भी फाइनल टीम होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, तो Telegram Channel का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में, ज्वाइन कर लीजिए।